हेलो फ्रेंट्स, वालकम चो मैं यूटीब चानल और आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूं 36 बस साइस का प्रिंसस कट ठीक है फर मार्टि कंडिंग में आपको बताने वाली हूं तो मेसरमेंट इस परकार से हम लोग का लेंथ है 14 बस है 36 वेस्ट है यानि कमर है 32 और बेक नेक है 9 इंच तो इसके एकोडिंग है हम लोग सॉल्डर भी लेंगे ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैं लेंथ ले लेती हूं तो लेंथ हम लोग का है 14 इंच तयार और उसमें हमें प्लस वन इंच कर देना है ठीक है यानि 15 इंच हम लोग टोटल लेंगे और सीधी लकिर खीच लेते हैं इस परकार से ठीक है यह हो गया जैसे हमने देखा कि 9 इंच है हम लोग का बेक नेक ठीक है तो इसके एकोडिंग हम लोग सॉल्डर लेंगे तो यहाँ पे मैं सॉल्डर ले रही हूं 5.25 यानि यह हम लोग का 5 और यह 25 यहाँ पे आता है ठीक है तो मैं 5.25 का सॉल्डर ले रही हूं और पौने 6 इंच का आम होल यहां से भी मैं 5.25 देख लेती हूं ठीक है अब मैं जो हैं मतब मार्किंग को मिला देती हूं इस तरह से तो अब हम लोग लेते हैं हमारी रसके बर्श्ट तो बर्श्ट है हम लोगा 36 तो उसका 4 बाग आयेगा नो इंच तो नो इंच पे मार्क कर लेते हैं और यहां पे हम लोग लेंगे हब, 1 इंच का से यहां पर लोग का डार्ट बनेगा फिरिंसेस में. ठीक है और यहां पर europe जितना भी लेना है उतना ले लिजे मैं 1.5 इंच का ले रही हूं आप 2 इंच तक ले सकते हूं अगर आप विगनर है तो आप ज्यादा ही ले लिजे और यहां से हम लोग राउंड शेप देंगे 1.5 इंच पे बेक आम होल का ठीक है इस तरह से और फ्रंड के लिए हम लोग यहां से 0.25 आएंगे क्यों हमने कम ले लिया है तो इसलिए हम लोग ज्यादा नहीं लेंगे यहां से और इस तरह से यह हम लोग का बन जाएगा फ्रंड आम होल ठीक है तो यह बेक आम होल है हम लोग का और यह फ्रंड आम होल है अब कमर पे चलते हैं कमर है हम लोग का 32 इंच तो 32 का चोथा भाग आए इंच तो मैं यहां पर 8 ले लेती हूं और यह हम लोग फ्रंट का कट कर रहे हैं और यहां से मैं 2 इंच ले लेती हूं margin का ठीक है और यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर बिलेंगे अब इन पॉइंट को मिला देते हैं मार्जन लाइन को मार्जन में और यह वाली फीटिंग लाइन को फीटिंग में ठीक है इस तरह से तो लगबख से हमारी जो marking है वो complete हो चुकी है अब आप यहां पर नेक की चॉडाई कितना लेंगे तो मैं नेक की चोड़ाई श्रिफ दो इंच ले रही हूं और यहां पे छे इंच ले रही हूं फ्रन नेक ठीक है और यहां से मैं धाई इंच लूँगी और इस तरह से मार्किंग को मिला दूँगी फिर यहां से हाप इंच लेख इस तरह से गोलाई में शेफ दे देंगे या आप अपने अनुसार दे सकते हो जैसा भी आपको नेक चाहिए ठीक है अब यह हो चुकी है अब प्रिंसस कर करने के लिए हम लोग यहां से मेडिल लेंगे इसका यहां से और इसका तो आपको पता है बर्ष पॉंट निकालने के लिए हमें करना यह होता है इस पॉंट से लेंद तयार लेंद से हमें नेक तक मेजर करना होता है उसको दो भाग करना होता है जितना भी आएगा आपका उतना में हम लोगा बर्ष पॉंट जो है वो बन जाएगा तो यहां पर हम लोग का बर्श पॉइंट बंढ रहा है तो मैं इस तरह से मार्किंग कर देती हूं और यहां पर हम लोग फ्रंट की तरफ हम लोग शेप देंगे तब डाउन करेंगे नेक में ठीक है क्योंकि डीप है 9 इंस का है हम लोग का नेक तो इसलिए हम लोग इस डाउन करेंगे ठीक है नेक की तरफ डाउन करेंगे जैसे मैं हमें से बताते हूं कि डीप नेक में हम लोग नेक की तरफ ही डाउन करेंगे जैसे हम लोग नॉर्मल नेक होने से आम होल की तरफ डाउन करते हैं तो इस लिए हम लोग नेक की तरफ करेंगे अब यहां से हम लेंगे 3.25 ठीके और यह हमारी एक पॉइंट दो पॉइंट और यहां पे हमारी तीसरी पॉइंट है ठीके तो तीनों को मिला देते हैं इस तरह से इस तरह से तो यह मिल चुकी है और यहां पे हमने half inch का extra लिया था ठीके तो half inch का extra लिया था तो इधर से हम लोग 0.25 लेंगे और इधर से 0.25 लेंगे ठीके यहां से 1.5 inch तक आएंगे हम लोग और इस तरह से डाट बना देंगे ठीके यह हो गई अब यहां पर नीचे में हम लोग लेंगे दो इंच का हमने एक्स्टा लिया था तो यहां से एक इंच लेंगे और यहां से एक इंच ठीके इस सेंटर पॉइंच से इधर एक इंच ठीके और यहां पर हम लोग मिला देंगे तो ये हमारी डार्ड बन गई है ठीक है इस परकार से ये आएगा इस तरह से ठीक है तो ये हमारी प्रिंसेस कट की मार्किंग जो है वो पूरी हो चुकी है अब मैं आपको इसकी कटिंग दिखा रहती हूँ और ये 36 का है फ्रैंस तो अगर आप किसी और बस साइज का मेजर्मेंट अगर आप चाहते हो मैं इसके उपर में वीडियो बनाओं प्रिंसेस का टुकटिंग या किसी और ब्लाउस पे यानि जैसे कटोरी ब्लाउस हुआ या पॉर्टक्स हुआ तो आप मुझे कमेंट बोक्स कर सकते हो आप मुझे मैजर्मेंट भी दे सकते हो ताकि उसके अनुसार आपको फर्मा कटिंग करके बता सकूँ ठीक है तो यह फ्रंट का है तो मैं फ्रंट का आम होली सबसे प्रेड़े कटिंग कर रही है अगर आप इसी को रखकर बेक साइट का मतलब कटिंग करना चाहत कट करेंтак अब हम लोग यहां पे कटिंग करते हैं तो इस तरह से करेंगे यहां पे हमारी हमने के सबसे पहले कट करेंगे और फिर हम लोग जाएंगी तरह to अब यहां से हम लोग इस तरह से कट करेंगे इसको निकाल देंगे कटिंप करके यह हमारी हो चुकी है प्रिंस कट की कटिंग तो आप लोग देख सकते हो यह हमारी princess cut की cutting बिल्कुल complete हो चुकी है और यह 36 burst size का है ठीक है तो यह वीडियो आपको कैसा लगा आप जोगे रहरों से मुझे कमेंट करके friends बताईएगा और अगर पसंद आया है तो लाइक जिरू कीजिए का और चैनल पर नए है अगर आप लोग कोई भी तो आप चैनल को subscribe भी कर लीजिए ताकि आप आगे भी मेरे वीडियो देख पाए ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो ठीक है तो आज के लिए बस इतना है थैंक यू बाई